अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल Tera Waada में तो और भी बहुत बुरा हो जाता है सारा और अली के साथ। दोनों ही खोटी नीयत के हरगिज नहीं, मगर यही सबकी नजरों में बुरे बनकर रह गए। और वहां पर मारिया जो कि खोटी नीयत की शुरू से ही है, मगर अब तक वही अपनी चालों में कामयाब होती हुई नजर आ रही है। और तो और वो सैम से बदला लेने के लिए इस घर में रहती है, बिलाल को लेकर अलग नहीं होती। अब अपनी अगली चाल चलने के लिए वो नौकरानी को फिर से पैसे देती है, पाँच से दस हजार, और साथ ही उसे दवाई भी देती है। ध्यान से कोई गलती नहीं होनी चाहिए। वो सैम को उसके भाई की नजरों में तो गिरा ही रही है, मगर साथ ही साथ मारिया अब उसकी जान की भी दुश्मन बन चुकी है। जबकि वो दूसरी जानिब आप देखेंगे ड्रामे की कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब हानि की शादी हो रही है। ऐसे में अली मौजूद ना हो, उसकी वालदा बहुत मजबूर हो जाती हैं। दिल से तो वो चाहती हैं अपने बेटे को वापस बुला लें, मगर लोगों की ज्यादा फिक्र करते हुए अपने बेटे को इनवाइट करती हैं अपनी बेटी की शादी पर। अब सारा और अली तैयार तो हो जाते हैं, मगर अली को ये दुख जरूर होता है, काश माँ को अपनी जितनी इज्जत का ख्याल है उससे थोड़ा बहुत ही सही, लेकिन दूसरों की इज्जत का भी एहसास होता। अब ऐसे ही अली और सारा शादी में पहुंचते हैं तो अली की वालदा तानों से अपने बेटे का welcome करती हैं। औलाद जब कद से बड़ी हो जाती है ना, तो खुद को माँ बाप से भी बड़ा समझने लगती है और घूरती वो सारा को ही है। उन्हें यही लगता है कि बेटे की इस रवैये की जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ सारा ही है। अब ये सब कुछ कुछ कम नहीं था कि ऐसे में सारा जो अपनी बहन फराह को भी यहाँ पे बुलाती हैं कि अम्मी शादी पर वो आएगी, उसका माइंड चेंज हो जाएगा, हो सकता है वो कुछ फ्रेश महसूस करे। मगर क्या मालूम था कि यहाँ पर होना क्या है। वही शख्स जो कि फराह पर गलत नीयत रखता था, तो आज फराह को वो अपनी नजरों के सामने नजर आता है, जिसे देखकर वो खौफजदा हो गई। अपनी बहन सारा को बताती है। ये सुनकर तो सारा भी परेशान हो गई। वो फराह को खुद में छुपा लेती है, मगर फराह का डर खत्म नहीं हो रहा। ऐसे में अली ने देखा तो पूछता है क्या हुआ है, तो सारा भी उसे उसी वक्त बता देती है ये वही है जहाँ पर फराह ट्यूशन पढ़ाने जाती थी इसके बच्चे को। इसने फराह से बदतमीजी की थी, बहुत घबरा गई थी, हमने इसे बहुत मुश्किल से संभाला था। अब भी इसकी हालत देख लें। अब सारा जिसे क्या मालूम था कि अली ने रिएक्ट कैसा करना है, और ना ही अगले पल की किसी को खबर थी। वो शख्स जो कि सामने खड़ा शहीर से बातें कर रहा था, ये कोई और नहीं बल्कि हानिया के होने वाले ससुरालियों में से ही है। अब अली फौरन जाते ही इसका मुंह सीधा करके जोरदार थप्पड़ दे मारता है। तेरी जुर्रत कैसी हुई फराह को हाथ लगाने की। अब इस ओबाश शख्स ने ये सुन तो लिया, अब अपनी गलती छुपाने के लिए उल्टा उसी पे ही चढ़ाई करता है। अली तुम हद से गुजर रहे हो। स्टेज पर बैठे सभी ये देखकर चौंक जाते हैं। अब हानि को तो फिक्र होगी कि अली भाई बहुत जज्बाती हैं, ये क्या से क्या हो गया, मेरी आज ही रुखसती होनी है, मगर अली भाई ने ये क्या कर दिया। मगर ये ओबाश शख्स तो और भी चिल्लाने लगा, बल्कि ब्लैकमेल ही कर देता है। तुमने आज जो किया है ना, हमने तुम जैसे खानदान के साथ ये रिश्ता रखना ही नहीं है। इससे मालूम जो है कि मेरा कच्चा छट्टा खुलकर सामने ना आ जाए। इससे पहले ये मुझे कहे या सारी दुनिया मुझ पर थू थू करे, क्यों ना मैं इसकी बहन को ही यहीं घर पे ही बिठा दूं। तो अब की बार फिर ऐसे ही होता है। हानि जिसका निकाह तो हो चुका है, मगर अब वो रुखसती लिए बगैर ही यहाँ से चले जाते हैं।
जिसके बाद तो इस शहीर को शदीद गुस्सा आता है अली पर, ख़ास तौर पर सारा पर, कि आज तुमने ये क्या कर दिया और ये सब कुछ तुम्हारी बीवी की वजह से हुआ है, क्योंकि इस मामले की कड़ी भी जाकर मिलती थी सारा से। इस उबाश शख्स ने सारा की बहन पर गलत नीयत रखी। ये हकीकत खुलने के बाद तो शहीर को और ज्यादा गुस्सा आ जाता है। ये सब कुछ तुम्हारी बीवी की वजह से हुआ है, जब से ये इस घर में आई है हमारा घर बर्बाद हो गया है। यूं कल तक जो अली के बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं था, आज ये बात सरेआम खुल जाती है, और वो भी इस खास मौके पर जब हाने की रुखसती थी। मगर अब तो हाने की रुखसती रुक गई, वो हाने को यहाँ से लिए बगैर ही चले जाते हैं। होप सो इस सारे मामले के बाद इस ओबाश शख्स की असलियत जिसे मालूम नहीं होगी, वो भी वक्त गुजरने के साथ साथ इसकी हकीकत खुलने लगेगी, और बिलाखिर एट the end जब सारा की हकीकत का सबको मालूम होगा कि ये सारा कभी गलत नहीं थी, सच्ची थी, तब जाकर सबको यकीन आएगा कि इसने हमारी खुशियां बर्बाद नहीं की बल्कि हमें रुसवा होने से बचा लिया। मगर अभी तो ये मामला सारा के हक में बहुत बुरा हो चुका है। तो ऐसे में व्यूअर्स, आपको क्या लगता है, क्या इस ओबाश शख्स की हकीकत खुलेगी हमजा और उसके घर वालों पर? इसके मुतालिक हमें अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मज़ीद ड्रामा रिव्यूज़ के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.